वाहिगुरु जी का खाल्चा वाहिगुरु जी की फते पंजाबी ती सिखलाई ले रहे सारे ही विद्यार्थियां दा यूट्यूब चैनल लर्न विद हर्विंदर सर विच बहुत-बहुत स्वागत है अदे इस वीडियो विच असी करांगे पंजाबी, जमाद दस्मी, साहित माला पुस्तक विच्छो श्रीगुरु अमर्दास जीधा श्रबत किरपा करके बख्ष ले दोस्तो इस वीडियो विच पहला सी श्रबत नू पढ़ांगे इससे अर्थ करांगे ते इस तो बाद इससे प्रशन उत्तर करांगे ते शिरू करन तो पहला एक संदेश जे रित तक आप सार्या ने यूट्यूब चैनल लॉन्विध हर्विंदर सर नू सब्सक्राइब नी किता ये चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करो ताकि नमिया वीडियो सा आप सार्या नू समय से प्रात हो सकाण दोस्तो शेबर शिरू करन तो पहलना असी श्रीगरू अमर्दास जी दे बारे पढ़लन दे हाँ श्रीगरू अमर्दास जी सिखांदे तीजे गुरू होए हाँ आप जी दा जनम 1489 इसवी 1479 इसवी नू पिंड बास रखे जिला अमर्द सर पिता तेजबान अते माता लखुल जी दे कर पलाक राणेंच होया आप जी दे कर दो पुत्तर, मुहन जी आते मूरी जी आते दो पुत्रियां बीबी दानी जी आते बीबी पानी जी ने जनम लिया 1522 इस्वी 1552 इस्वी विच आप जी नू गुर्गद्धी प्राप्त हुई आप जी ने सिख तरम दे प्रचारली अनिका काम किते जिवें गोविंद्धवाल विखे बॉली दा निर्मान लंगर प्रथा दा विस्तार आध ते बॉली किननू क्या जान्द है ची में गोविंद्वाल चाह विखे 84 पोडिया हैं ते पोडियों तरके एक पवित्तर खुए तो उसमें बॉली क्या जान्द है आप जी दिया प्रमुख बाणिया अननंचा पट्टी अते चार वारा हैं शिरिगरु ग्रंचा विच दर्च कोल 31 रागा विच्चों आप जी ने स्तारा रागा विच बाणिया ची ते आप जी 1574 विनू गोविंद्वाल विखे जोती जोच समागे ते दोस्तों होनसी पड़ांगे शबद अते नाल दे नाल अस्ते अर्थवी करांगे ते इस शबद विच गुरु जी शिरिगरु अमर्दास जी परमातमा पासों संसारी जीवां वास्ते संसारी जीवां वास्ते बक्षिश दी मंग कर दे हन ते इस विच सबतों पहलना लिखे असी खत्ते बहुत कमाव दे अंतना पारावार खत्ते दा अर्थुन्दा पुल्ला या पाप ते अथे असी गोण है असी होगे संसारी जीव ते पारावार्दा की अर्थुन्दा पारावार्दा अर्थुन्दा अनिका जिस्दी कोई हद नी जिस्दी कोई लिमिट या सीमा नी ते इसविच गुरु से अब जी कहनते हन किphem poorly असी संसारी जीवाने इस संसार विच अनिका पुल्लाते पाप किते हन हर किरपा करके बक्ष ले हो पापी वढ गुन गार ते हे प्रबु साढ़रे पापी वढ गुनागार हन हर जीओ लिखे वार ना आवई तू बक्ष मिलावन हार ते एमन्य जन्दय कि जदो मनुख दी मौत हो जन्दी है ता तरम राज उस दा लिखा लिख दा ते चंगे या माडे करमा दा उस दा लिखा लिखा जन्द ते इस विच आया क्या गया कि हे प्रभू जे साड़े संसारी जीवान दे माडे करमा दा लिखा लिखा जावे ता साड़ी बक्षिष दी वारी ही नहीं आ सकदी क्योंकि असी बहुत माड़े कम किते हैं असी अनिक्खा पुलना दे पाप किते हैं पर तुसी सानू बक्षवी सग देओ अधे अप्डे नाल मिलावी सग देओ गुर्ट तुठे हर प्रब मेलेया सब किल्वेख कट विकार ते गुर्ट तुठे दा अर्थुन्दे किर्पालू होके या किर्पा करके किल्विक दा अर्थुन्दे पाप ते विकार दा अर्थुन्दे बुराईया ते जिस्दे अर्थ है कि जिस मनुख उपर गुरू प्रसन हुन दे हन किरपा कर दे हन ते उसनों गुरू परमात्मा नाल मिलाओं दे हन ते मनुख दे पाप दे विकार कटे जान दे हन जिनना हर हर नाम ते आया जन नानक तिन जैकार ते यह अर्थ है कि जिस मनुख ने प्रबु दा परमात्मा दा नाम ते आया है या नाम सिवरन किता है उस दी हर पास से जैजैकार हुंदी है ते अंड विच लिखे आ गया सलोक वारा तो वदीक महला तीजा ते इस दा अर्थ है कि ऐस सलोक वाला तो वदीक विच्चों ऐस शबद है और ले आ गया है ते महला तीज़ा दर्थ है वी तीज़े गुरू साब दी बाणी है ते विद्यार्थियों ऐसी का शबद किरपा करके बक्षले जिस विच असी यह देख्या कि श्रीगरू अमरदास जी परमात्मा पासों संसारी जीमा वास्ते बक्षिस्दी मंग कर दे हन मैंनों पूरी उमीद है कि आप सारे नुए शबद बहुत ही चंगी तरह समझ आ गया होना होन समय इस दा ब्यासल करन दा आउशरू कर दे है इस पाठ दा पाठ ब्यास ते सब्तों पहला से करांगे बड्डे उत्रह वाले प्रशन मैंनों जस विचा संगी है तेज़ दे उत्तर विच असी यह लिख सक दियां ऐस स्लोग श्रीगरु ग्रंचाइब विच दर्श्रीगरु अमर्दास जी दी बानी स्लोग वारत वदीक विच्चो ले आ गया है इस लोग विच ग्रु अमर्दास जी परमात्मा पासों संसारी जीवाँ वासे बक्षिष्टी मंग कर दे हन वो दस दे हन की जीव संसार विच अनिका पाप कर दा इस दियां पुल्ला बेशुमार हन गुरु जी परमात्मा गे अर्दास कर दे हन कि साड़े जीवान दिया पुल्ला नू माव करके साड़े ते महर करो इस लोक विच परमात्मा तो पुल्ला ते अगणा नू बक्षाउन दी मंग किती गई है अते नाम सिब्रन विच भी जोड़ दिता गया है अगला फ्रेशन है किरपा करके बक्ष लो शबदविच परमात्मा अग्गे साड़े की एर्दास है तेज उउत्तर विच जाजे लिख सक्दिया ऐस शबदविच साड़े रभगे एर्दास है कि यसी संसार वेच अनीका पुल्ला ते बाब किते है न साड़े किते कर्मा दे लिखे रही साड़ी बक्षी श्तिवारी नहीं आ सकदी इसलिए प्रभू साड़ी पुल्ला आते ओगडानू बक्ष के सानू अपने चरना विर्ष थान देन दी किर्पा करू एते सिगे वड़े उत्रा वाले प्रेशन हो न सी करांगे आते छोटे उत्रा वाले प्रेशन वन मार्क कोशन्स जिस विट सब तो पहले है किर्पा करके बक्षल किस दी रजना है इस दा उत्तर है श्री गुरू अमर्दास जी दी गुर्ट उठेदा की अर्थ है? इस जाउत्तर है किर्पालू होके या किर्पा करके तीज्जा महला तो की पाव है? इस जाउत्तर है तीज्जा गुरू खतेदा की अर्थ है? पुल्ना या पाप किल्विखदा की अर्थ है? किल्विखदा अर्थ है पाप संसार विच किन्ना दी जय जय कार हुं दिया जो परमात्मा दा नाम जपदे हन श्रीग्रु अमरदास जी नुसार बक्षण हार कौन है परमात्मा गुरु मनुख नू किस नाल मिलाउंदा है परमात्मा नाल आम जी मादे पापते पुल्ला किन्ने कु हन इस जाउत्तर है अनिका कौन बेशुमार पुल्ला करदा है इस विच से लिख सकते हैं जीव संसारी जीव या मनुख अगला प्रेशन है जदो गुरु प्रसन हुंदा है जीव दे विकार कटके उसनु केड़ी दा दिन्दा है इस जाउत्तर है नाम सिम्रन दी अगला प्रेशन है गुरु अमर्दास जी ने पर मातमा तो किसी मंग किती है इस जाउत्तर है बक्षिश दी या पुल्ला ते पाप बक्षाओं दी अगला प्रेशन है लेखे वारना आवेईदा की अर्थ है इस जा उत्तर लेखा कितनिया पूरी नहीं पैस सकती ते विद्यारतियों ऐसी गा शबद किरपा करके बख्ष ले ते इस वीडियो भी चसी शबद मुं पढ़ेया इस दे अर्थ किते ते इस दे अर्थ छोटे उत्रा वाले प्रेशन अते वड़े उत्रा वाले प्रेशन भी किते मिननू पूरी उमीद है कि आप सार्यानू ऐस बहुत ही चंगी तरह समझ आगया होना ते आप सार्याने साड़े नाल प्रेशन उत्तर भी हल कर ले होने मिलांगे आप सार्यानू अगले वीडियो देविच अगले पाठ देनाल ओधों तक अपने अत्यापक सर्दार हर्विंदर सिंग नू दियो इजाज़त सत्ष्रियकार